क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, सौर जल-ऊष्मक का संक्षिप्त वर्णन करना है हमें। तो सौर जल-ऊष्मक क्या है ये हमें लिखना है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आपको ये पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आप इसे रखिएगा। तो सबसे पहले हम इसका आंसर कैसे लिखेंगे देखते हैं। लिखेंगे, सौर ऊष्मक उक्ति को कुछ परिवर्तनों के पश्चात सौर जल-ऊष्मक के रूप में भी उपयोग किया जा सकता है। इसके लिए काली पट्टी के तांबे की ट्यूब द्वारा बदला जा सकता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ट्यूब है, जो पतले वाले ट्यूब दिख रहे हैं, ये ट्यूब आपको बदल दीजिए। इसको बाहरी की ओर से काला कर दिया जाता है। ये सौर ऊर्जा है, यहाँ से हमें काला कर देंगे और ये ट्यूब जो है काला काला रहते हैं, ये भी काला काला रहते हैं, ठीक है। इस ट्यूब का एक सिरा जल स्रोत से जुड़ा होता है, ठीक है। यहाँ पर एक सिरा जो जल स्रोत से घिरा हुआ है, जुड़ा हुआ है, और दूसरा सिरा गर्म जल प्राप्त करने वाले किसी नल से जोड़ देते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो नल है यहाँ से जोड़ देते हैं और जिससे कि गर्म जल प्राप्त होता है। इसमें क्या होता है कि यहाँ पर अगर सौर ऊर्जा पड़ती है, धूप जो पड़ती है ये काला रहता है और अंदर को हीट कर देती है। ट्यूब पतले पतले, बहुत पतले पतले होते हैं, इसी से पानी जब चलते हुए जाती है तो यहाँ पर से ये धीरे धीरे गर्म होकर के आगे गर्म पानी हमें निकलता है, मिल जाता है, ठीक है। तो ये है सौर जल-ऊष्मक। ऐसा नहीं है कि इससे हम बहुत ज़्यादा गर्म कर लेते हैं, लेकिन हाँ गर्म होने भर हो जाता है, ठीक है।